हरियाणा प्रदेश के नवनियुक्त मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी से मिलने पहुंचे पूर्व मंत्री चौधरी आजाद मोहम्मद। मिठाई खिलाकर वे गुलदस्ता भेंट कर मुख्यमंत्री नायब सैनी को दी मुबारकबाद। हरियाणा प्रदेश के नवनियुक्त मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी से मुलाकात करने तथा बधाई देने के लिए फिरोजपुर झिरका विधानसभा से पूर्व मंत्री चौधरी आजाद मोहम्मद उनके चंडीगढ़ स्थित आवास पर पहुंचे। हरियाणा प्रदेश के मुख्यमंत्री बनने पर पूर्व मंत्री चौधरी आजाद मोहम्मद ने नायब सैनी को गुलदस्ता भेंट कर तथा मिठाई खिलाकर मुबारकबाद दी। पूर्व मंत्री चौधरी आजाद मोहम्मद ने कहा कि प्रदेश के नवनियुक्त मुख्यमंत्री नायब सैनी पूर्व मुख्यमंत्री manoharlal khattar की तर्ज पर प्रदेश हित में चलाई जा रही योजनाओं को आगे बढ़ाने में समस्त प्रदेश के विकास के लिए अग्रसर होंगे। वहीं उन्होंने कहा कि आने वाले लोकसभा चुनाव में भाजपा पार्टी 10 की 10 लोकसभा सीटों पर जीत हासिल करेगी। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा दिया गया 400 पार का नारा सच साबित होगा। पूर्व मंत्री आजाद मोहम्मद ने कहा कि हरियाणा प्रदेश बीजेपी सरकार की मोदी की गारंटी सबका विकास, समान विकास तथा सबका विश्वास जीतने का कार्य कर रही है। वहीं उन्होंने कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल द्वारा प्रदेश भर में भरपूर विकास कराया गया, वहीं उनकी योजनाओं को आगे बढ़ाते हुए प्रदेश के नवनियुक्त मुख्यमंत्री नायब सैनी द्वारा सबका विकास, समान विकास, सबका विश्वास के साथ प्रदेश हित के लिए कार्य किया जाएगा। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार द्वारा भ्रष्टाचार खत्म कर हर योजना को पोर्टल पर पहुंचाने का कार्य किया गया। भाजपा सरकार में बिना खर्ची पर्ची के नौकरियां दी गई। वहीं उन्होंने कहा कि आने वाले लोकसभा चुनाव में सम-, समस्त हरियाणा प्रदेश में 10 की 10 लोकसभा सीटों पर भाजपा पार्टी की प्रचंड बहुमत से जीत होगी। वहीं उन्होंने कहा कि देश भर में मोदी लहर मोदी की गारंटी के साथ चल रही है। हरियाणा प्रदेश में एक बार फिर भाजपा सरकार बनेगी। भाजपा पार्टी द्वारा बिना भेदभाव के प्रदेश का विकास किया जा रहा है। वहीं उन्होंने कहा कि नूंह में बीते दिनों तीनों सीटें भाजपा के पक्ष में नहीं थी, लेकिन इस बार नूंह जिले की तीनों सीटों पर कमल जरूर खिलेगा। वहीं उन्होंने कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री manoharlal khattar की योजनाओं को आगे बढ़ाकर नवनियुक्त मुख्यमंत्री नायब सैनी द्वारा प्रदेश को विकास के पथ पर ले जाने का कार्य किया जाएगा।